तो दोस्तों, क्या आपके facebook Page पर भी कुछ इस टाइप का प्रॉब्लम आ रहा है growth at risk का? तो आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा ये प्रॉब्लम क्या है और ये हमारे facebook Page पर क्यों आता है और इस प्रॉब्लम के आने से हमारे facebook Page पर क्या इफेक्ट पड़ सकता है। और फिर लास्ट में आपको ये भी बताऊंगा कैसे आप इस growth at risk को रिमूव कर सकते हैं अपने facebook Page से। तो बहुत ही शॉर्ट वीडियो होने वाला है, तो बिना टाइम वेस्ट किए चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, growth at risk problem को सॉल्व करने के लिए सबसे पहले आपको अपने मोबाइल फोन की होम स्क्रीन पर आने के बाद फेसबुक को ओपन कर देना होगा। तो जैसे ही आप भी अपने मोबाइल फोन में फेसबुक को ओपन करेंगे तो आपके सामने भी कुछ ऐसा इंटरफेस खुल के आ जाएगा। तो दोस्तों, यहाँ पर सबसे पहले आपको भी अपने facebook Page की डीपी पर क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप अपने facebook Page की डीपी पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको स्क्रॉल करना है। तो जैसे ही स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर आपको दिख रहा होगा ऐड टू स्टोरी के नीचे सी डैशबोर्ड, तो आपको सी डैशबोर्ड के आइकन पर क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप सी डैशबोर्ड के आइकन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको स्क्रॉल करना है। तो जैसे ही स्क्रॉल करेंगे तो आपको पहला ही ऑप्शन मिलता है प्रोफाइल रिकमेंडेशन को, तो आपको प्रोफाइल रिकमेंडेशन के आइकन पर क्लिक करना है। तो जैसे ही हम क्लिक करेंगे तो ऐसा कुछ इंटरफेस दिखाई आ रहा होगा growth at risk का। तो अब मैं आपको बताऊंगा इसका मतलब क्या है और इसके आने से हमारे पेज पर क्या इफेक्ट पड़ सकता है, यानी कि क्या नुकसान हो सकता है। और फिर लास्ट में आपको बताऊंगा कैसे आप इसको ठीक कर सकते हैं, यानी कि growth at risk problem को कैसे आप रिमूव कर सकते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं growth at risk का मतलब क्या। तो यहाँ पर देखना इनने क्या लिखा है, growth at risk, यानी कि हमारी जो ग्रोथ है पेज की वो रिस्क पर है। अगर हमारे पेज को कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, बस रिस्क पर है, कभी भी बंद हो सकता है, ब्लॉक हो सकता है, डिलीट हो सकता है, रिमूव हो सकता है, लेकिन अभी तक नहीं हुआ, रिस्क पर है लेकिन अभी हुआ नहीं। We are stilling suggestion your profile to new people, यानी कि ये बोल रहा है अभी तक जो है हम आपकी जो प्रोफाइल पर जो भी आप फोटो डालते हैं, वीडियो डालते हैं, हम नए लोगों तक सुजेस्ट कर रहे हैं। But we are noticed flagged content that you can meet you can't to recommend to any more होता है। लेकिन हमने एक चीज नोटिस की, आपने फ्लैजिड कंटेंट डाला। तो फ्लैजिड कंटेंट वो होता है जिसमें कोई गाली गलौज किया गया हो या जिनने जिस, जिस कंटेंट में हमने कम्युनिटी गाइडलाइन का उल्लंघन किया हो उस टाइप की, यानी कि कॉपी पेस्ट वाला कंटेंट डाला हो, तो उस टाइप को कहते हैं फ्लैजिड कंटेंट। बोलता है कि आपने वो अपने facebook Page पर डाला है जिसकी वजह से आपकी facebook Page की ग्रोथ जो है रिस्क पर है। अब नीचे क्या लिखता है, प्रोफाइल है सम वायलेशन, आपके प्रोफाइल पर कुछ वायलेशन है, क्या है, you have your first violation. अभी तक आपने सिर्फ पहली गलती गलती की है, it happens, जो यहाँ पर ये आपको प्रॉब्लम आ रही है growth at risk की, एक प्रॉब्लम की वजह से की है जिसकी वजह से growth at risk आ गया। रिव्यू द वायलेशन, आपको वायलेशन को रिव्यू करना है। Detail page to learn and how you can good standing, यानी कि आपको ये चीज देखनी है कि आप अपने पेज पर क्या अच्छे से अच्छा कंटेंट डालना है जिसकी वजह से आपका पेज जो है रिस्क में नहीं हो। तो दोस्तों, मैं आपको बता दूं growth at risk का मतलब ये है कि अभी आपके पेज की जो ग्रोथ है वो रिस्क पर है, लेकिन अभी तक आपकी पेज की ग्रोथ जो है कंटिन्यू हो रही है। अब मैं आपको बताऊंगा इसको आप सिंपली अपने पेज से रिमूव कैसे कर सकते हैं। तो दोस्तों, मैं आपको बता दूंगा ये प्रॉब्लम तब से ही आने लगी है जब से यूट्यूब पर एक ट्रेंड चला हुआ है कॉपी पेस्ट करके फेसबुक से दो लाख रुपए कमाए, कॉपी, कॉपी पेस्ट करके फेसबुक से चार लाख रुपए कमाए। तो उसके बाद क्या उन चक्रों में क्या होता है, लोग कॉपी पेस्ट के चक्करों में क्या होता है, यूट्यूब से वीडियो उठाते हैं, डायरेक्ट पेस्ट कर लेते हैं अपने facebook Page पर, जिसकी वजह से उनको ये प्रॉब्लम देखने को मिल रही है Growth at risk का। तो दोस्तों अब सिंपली एंड फाइनली बात करते हैं कि हम इसको रिमूव कैसे कर सकते हैं। तो दोस्तों इसके लिए आपको रिमूव करने के लिए कोई भी एक्शन नहीं लेना होगा, बस आपको सिंपली अपने facebook Page पर आना होगा। तो जैसे ही आप अपने facebook Page पर आएंगे तो जो भी आपने कॉपी पेस्ट वीडियो डालेंगे तो दोस्तों उन वीडियोस को आपने डिलीट कर देना है। तो जैसे ही आप जो भी आपने कॉपी पेस्ट करके वीडियो डालेंगे जिनमें आपने थोड़ी थोड़ी बहुत एडिटिंग की होगी, उन सारी वीडियोज को आपने डिलीट कर लेनी है। सिर्फ आपको वही वीडियो अपने facebook Page पर रखनी होगी जो आपने अपने मोबाइल फोन के कैमरा से रिकॉर्ड की होंगी, वही यानी कि ओरिजिनल कंटेंट आपको अपने facebook Page पर रखना होगा। और लगातार आपको पांच दिन जो है दस दस मिनट लाइव आना है। ध्यान से देखना, आपको जो भी कॉपी पेस्ट वाला मटेरियल है सारा का सारा डिलीट करना होगा और आपको पांच दिन लगातार दस दस मिनट के लिए लाइव आना है। उसमें आपको कोई बात नहीं करनी, बस आपको नीचे आसमान दाएं बाएं दिखा देने खेत, तो आपका ये प्रॉब्लम जो है ऑटोमेटिकली अपने पेज से आपको रिमूव देखने को हो जाएगा। तो उसके बाद क्या आपको करना है, आपको रेगुलर ओरिजिनल कंटेंट डालना है, जिसकी वजह से आपके facebook Page पर यह प्रॉब्लम फिर कभी नहीं आएगा। तो दोस्तों कुछ इस तरीके से आप जो इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। तो वीडियो अच्छी लगी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। Thank you.